Bareilly के भोजीपुरा क्षेत्र में नैनीताल हाईवे पर शनिवार देर रात भीषण हादसा हो गया। भोजीपुरा थाने से कुछ दूरी पर डंपर से टकराने के बाद एक कार में आग लग गई, जिससे उसमें सवार सभी आठ बारातियों की जान चली गई। रात करीब ढाई बजे सभी की पहचान हो पाई है। आपको बता दें कि कार सवार लोग बरेली शहर में आयोजित शादी समारोह में शामिल होकर बहेड़ी वापस लौट रहे थे। फायर ब्रिगेड ने आग बुझाकर कार के शवों को बाहर निकाला। उधर हादसे की खबर मिलते ही शादी का जश्न गम में बदल गया। बता दें कि परिजनों का रो रो कर बुरा हाल हो चुका है। बरेली के भोजीपुरा में नैनीताल हाईवे पर डंपर से टकराने के बाद कार में आग लगी तो उसका सेंट्रल लॉक भी फंस गया। डंपर में फंसी कार धू धू करके जलती रही, किसी को बाहर निकलने का मौका तक नहीं मिला। कार के अंदर लोग जिंदगी के लिए छटपटाते रहे। लपटें शांत हुई तो आठ जिंदगियां राख में तब्दील हो चुकी थीं। कार की रफ्तार का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि वो करीब पाँच फुट ऊंचे डिवाइडर पर चढ़कर दूसरी ओर विपरीत दिशा से आ रहे डंपर में जा घुसी। डंपर भी लगभग इसी तेजी से आ रहा था। वो कार को खींचकर 25 मीटर तक आगे ले गया। इस दौरान कार में आग लगी और वो डंपर में फंसकर रह गई। प्राथमिक जांच में पता लगा है कि घटना के दौरान कार में लगा सेंट्रल लॉक नहीं खुल पाया था। इससे कार सवार अंदर ही फंसकर रह गए। अधिकतर लोग गर्म कपड़े पहने हुए थे। इस वजह से लपेटों ने उन्हें बुरी तरीके से चपेट में ले लिया और उनकी चीखें भी अंदर ही घुटकर रह गईं। दमकल पानी की बौछार करती रही। करीब 45 मिनट बाद आग पर काबू पाया जा सका। तब तक सभी की जान जा चुकी थी। कार से शवों को निकालना मुश्किल हो गया था। रात एक बजे उनके शवों को निकाला जा सका। अधिकतर शव राख में तब्दील हो चुके थे। उसमें से कुछ को टुकड़ों में निकालना पड़ा। बता दें कि रात में जिस वक्त ये घटना हुई, तब तक घटनास्थल से 200 मीटर दूर दभौरा गांव के ग्रामीण सो चुके थे। ठंड के मौसम में इस घटना के बारे में उन्हें काफी देर तक जानकारी नहीं हो पाई थी। लोगों का मानना है कि ग्रामीण समय पर जागे होते तो हादसे की भयावहता कम हो सकती थी और कुछ लोगों को बचाया जा सकता था। कार से ऊंची लपटें उठती देखकर दूसरे वाहनों के चालकों ने पुलिस को सूचना दी। इसके बाद पुलिस और दमकल मदद के लिए पहुंच सकी और तब तक देर हो चुकी थी। घटना के बाद नैनीताल हाईवे की एक लेन पूरी तरीके से बंद हो गई है। एक ओर से आने वाले वाहन वहां फंस गए हैं। सीओ चमन सिंह चावड़ा ने दूसरी लेन पर वहीं दोनों ओर के वाहनों को निकलवाना शुरू किया। रात एक बजे सभी शव निकालने जाने के बाद कार और डंपर को क्रेन के जरिए रास्ते से हटाया जा सका। इसके बाद आवागमन सुचारू हो सका।